बीटिस काल जो बिटिस समराजिता उसमें माल्टीज आरेंज के बारे में बताएंगे की माल्टा जोकी सिस्टर्स फैमले का फल है जिसमें नीबू संत्रा मोस्मी भी आते हैं नारंगी रंग के इस फलका जो है क्या फायदे है और इसमें अलग जो है विटामीन है उनके बारे बताए जाएगा इसमें विटामीन सी और फासफोरस पोटेशियम और मैंगनिशम पायदा आता है और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं आए हो तो में चैनल को सब्सक्राइब लाइक बैला कंदमाना बिल्वकुल ना बुलें अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को सेर करें ताकि इसकी जान माल्टे्च का मौसम चलाएं तो माल्टिच याशा फायदे हैं प्रबाद माल्टा जो है रोग पतीरोधक चम्ता बनाने के लिए काफी अच्छा है और एंईमीह जिनको और काफी फायदहना है खुन साब करने के लिए कई सारे जो विकार होते हैं उनके लिए काफी फायदेमन है और अजक मालता जो है प्रचिदीन महें एक ग्लास माल्टे का जूस रोजाना सेवन कर खुद को काफी दुरुस्त रखा जा सकता है तो माल्टा काभी फैद मेंने और अभी माल्टा काभी सस्ते में आ रहा है जो है कोई ज्यादा मार्केटिंग नहीं मिल पाती है क्योंकि मार्केटिंग ना मिलने स से जो है इसका प्राइज बहुत कम रहता है तो आप खरी लिए जोलो हम इसकी बारे में कुछ और जानका देदें माल्टा जो है नीबू प्रजाती का खुबसूरत एंटी आक्साइड वह सकती वर्दक फल है इसका रस ही नहीं बलकि इसका छिलका भी कारगर है माल्टा के स सेवन से गुर्दे की पत्री दूर होती है चिकिस्सा पदिती के रोग्यों को पत्री रोग्यों को माल्टे का जूस पीने की सलाह देते हैं भूग बलाने में कफ कम करने में खासी जुखाम में यह कारगर रहता है माल्टे के छिलके से इस तरन कैंसर के घाव ठीक होते हैं इससे तैयार पॉर्णा का परियोग करने से त्वचा में निखा रहाता है छील के से तैयार जो टेल ही वह भूती फाइदावन होता है माल्टा उच्छ अ कलिश्टोर वह उच्छ रखताव मुन कैंसर में अस्दार होता है दिल के दोर्णे में में यह काफी फायदैबन होता है अगर किशी को समझ रहे समस्हाओ तो वह फैदा उठा इचारे तो यह आधिक उचय पर समय होता जो कना किसको पसंड यह हम सभी कह फूट बहुत ही पसंद हां जया माल्टा जो है देश में ही नहीं व प्रिस्व में भी काफी इसकी मांग है वह काफी रसीला और फाइदे में पहाड़ों का जो है अच्छा खाचा फाल है तो इसे हम लोगों ने भी जो है अपनी कि दैनिक जीवन में इसका प्योकर से काफी फाइदा ले सकते हैं बात कर लेते हैं माल्टे में क्या क्या मौझूद है माल्टे में आम तोर पर केवल पिक्चासी परसेंट 85 परसेंट जो है कलरी होती है इसमें वसा और कलिस्ट्रो या सोडियम किल्कुल भी नहीं होता है यही नहीं होती है रिप इनसार माघ्र है कि दैनिक आश्रोकताव का 70% बिटामिन चीपता है विटामिन सी की प्रतिक्षा पर्णाली को मत्भूत करने में महत्वपूर्य हुमिकालमेद आता है है इसाथी शरीन आइडर को और क LIVE करता है के लिए इस बिटामिन की आशुक्ता होती है यह मासपेश्यां और हड्यूं के लिए अच्छा है एक गिलास माल्टे काजूर बिटामिन सी सबसे कारवर सोज माना गया है तो इसमें कई सारे जो है पारे हैं और पाचन तंदी के लिए एक माध्यम आकार के माल्टा में तीन ग्राम आहार फाइबर होता है जो ना केवल कब्ज को रोकने में मदद करता है बलकि स्वास्त आंत्र में बने बनाए रखने में करश्टों के इस तर को कम करने और रख्ट जो है सक्रा के इस तर को नियंतिल भी करता है तो माल्टा में काफी सारे फायदे मन वो जह है वजन घटाने में यह काफी काईगर साबित हुआ है क्योंकि इसमें फाइबर की अच्छी मात्रा होती है जिसका मदब होता है कि यहां आपके पाचन तंत्र को साप और दूस्त प्राइबर की इसमें अटी आक्षाइड मजूद होता है सूजन को कम करने में लंबे समयता आपको इस बीमारी से बचाने में मदगार होता है सिरी के लंबे समय तक सूजन रहने कैंसर हिर्दे रोग मध्य में गठ्या और साथ वह अल्जम या जैसे बिमार्य को खत्रा कम करता है तो अगर किसी को ऐसी को समय चाहिए या कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट करें और काफी फायदा मन है माल्टे में और अभी पहाड़ों में माल्टे का सीज में चला है तो आप इसका फायादा उठाइए और जूस बना लीजिए अगर महतों हम जो कुछ दिनवाद जो है माल्टे का जूस कैसे बनाते हैं वह वीडियो भी आपको शेयर करेंगे